Hello everyone, welcome to my channel Ritz cooking. Friends, आज हम बना रहे हैं Mango Special Thali यानी कि Summer Special Thali. इसमें हम बना रहे हैं मैंगो कढ़ी, आलू की सब्जी, काजू और आम की सब्जी, आम रस, चावल, Mango Puri, kache aam ki chutney, सैलेड। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। यहाँ पर हमने आम ले लिए हैं, आपके पास जो भी आम अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। इसको हमने धो लिया है, इसको हम छील लेंगे। अब आधे आम को हमने कट कर लिया है और आधे आम को हमने पल्प बना लिया है और दो आम की गुठली रखी है जिसमें थोड़ा आम लगा हुआ है, इसको एकदम से साफ़ नहीं किया है। अब हमने वही ग्राइंडर जार ले लिया है। सबसे पहले बनाएंगे आम रस, तो हम इसमें दो आम के करीब इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर हम वन फोर्थ कप चीनी ले रहे हैं। आपके आम कितने खट्टे मीठे हैं उसके हिसाब से आप चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर हमने एक कप गुनगुने दूध में केसर भिगो के रख दिया था, क्योंकि आमरस में जो केसर का फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। इसको इसके अंदर मिक्स कर देंगे, ढक्कन लगा के इसको हम पीस लेते हैं। ये देखिए ये पीस चुका है और ये हमारा टेस्टी सा आमरस बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इसको हम एक बॉल के अंदर निकाल देते हैं और इसको केसर से गार्निश कर देते हैं। अब इसको हम फ्रिज में ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। फिर अब हम दूसरी रेसिपी बनाते हैं, यानी कि Mango Puri. यहाँ पर हमने एक कप गेहूं का आटा ले लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सौंफ, एक चम्मच सफ़ेद तिल और अब हम लेंगे मैंगो पल्प, यानी कि एक मैंगो का पल्प इसमें हम डालेंगे, यानी कि आपको जितना आटा गूंज जाए उतना मैंगो पल्प डालना है। अगर आपके बच्चे मीठा पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर चीनी, गुड़ या शक्कर कुछ भी डाल सकते हैं। साथ में डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसको हम गूंद लेंगे। मैं यहाँ पर बिना शक्कर के बना रही हूँ क्योंकि हम सब्जी के साथ खाएंगे। अगर आपको ऐसे प्लेन खानी है तो आप शक्कर वाली भी बना सकते हैं। इसको हम गूंद लेंगे, जैसे पूड़ी का आटा गूंदते हैं वैसे गूंद लेंगे। आप इसका पराठा भी बना सकते हैं, रोटी भी बना सकते हैं। आटा को हम अच्छे से गूंद लेंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा तेल और इसको और अच्छे से मल लेंगे ताकि जो हमारी पूड़ी है वो बहुत ही अच्छे से फूली फूली बने। ये देखिए आटा गूंद चुका है। इसको एक बॉल में निकाल देते हैं, इसमें कपड़े से ढककर अलग रख देते हैं। अब बनाएंगे मैंगो कढ़ी। इसके लिए हम लेंगे आधा कप दही। तो दही को अच्छे से फेंट लेंगे।
ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। ये जो मैंगो कढ़ी होती है, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा सा आता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप बेसन और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये कढ़ी मीठी नहीं होती है, लेकिन इसका एक अलग सा ही फ्लेवर होता है। आप जब इसको बनाएंगे, खाएंगे तो आपको पता चलेगा। अब इसमें हम डाल देंगे एक मैंगो का पल्प, जो हमने मैंगो पीस के रखा था वो एक डाल देंगे इसके अंदर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हम कढ़ी बना रहे हैं तो इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे नमक। यहाँ पर मैं दो चम्मच सेंधा नमक डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच कप पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारा कढ़ी का बैटर बनके तैयार हो गया है। अब हम लेंगे कढ़ाई, इसके अंदर इसमें डाल देंगे इसको और इसको लगातार चलाते हुए पहले दो से पाँच मिनट लगातार चलाते हुए इसको हम पका लेते हैं। और अब हम इसको पकने देंगे जब तक इसका तड़का तैयार करते हैं। तो एक फ्राई पैन ले लिया है, इसमें डालेंगे तेल और तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई, वन फोर चम्मच हींग, आधा चम्मच मेथी दाना, दो सूखी हुई लाल मिर्च, कुछ करी पत्ते और इसको कुछ सेकंड्स फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और ये तड़का हमारा बन गया। अब इसको हम कढ़ी में डाल देंगे। जो कढ़ी से खुशबू आ रही है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है, बहुत सी बहुत ही टेस्टी सी खुशबू आ रही है। इसको कढ़ी में मिक्स करने के बाद जो हमने वो दो गुठली रखी थी वो भी इसके अंदर डाल देंगे। जब ये इसके अंदर धीरे धीरे से पकेगी कढ़ी के साथ तो ये अपना बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर छोड़ेगी। अब हम इसको बंद कर देंगे, ढक्कन लगा देंगे और इसको हम कढ़ी को पकने देंगे। बीच बीच में इसको हम हिलाते रहेंगे। अब हम बनाते हैं काजू और आम की सब्जी। तो हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, इसमें डालेंगे तेल। तेल को होने देंगे गरम। यहाँ पर हमने ले लिए हैं पच्चीस से तीस काजू, क्योंकि हम Kaju ki sabji बना रहे हैं। इसको फ्राई करेंगे।
ये सब्ज़ी मीठी नहीं होती है, लेकिन इसमें एक अलग सा ही फ्लेवर आता है और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। जब आप इसको बनाएंगे तब आपको पता चलेगा। इसको हम निकाल लेंगे, काजू फ्राई हो चुके हैं, प्लेट के अंदर इसको हम निकाल लेते हैं। अब हम ये तेल रहने देंगे, इसमें हम डालेंगे आठ से दस काली मिर्च, चार से पाँच लौंग और एक छोटी हरी इलायची। इसको हम डाल देंगे, इसको कुछ सेकंड्स तक भूनेंगे। यहाँ पर हमने लिया है एक कटा हुआ प्याज, इसको इसके अंदर डाल देंगे और इसको सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। ये देखिए प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ पर हमने लिए आठ से दस काजू और जो सूखा वाला नारियल का गोला आता है उसके दो से तीन टुकड़े ले लिए हैं। आप चाहें तो इसकी जगह फ्रेश नारियल भी यूज़ कर सकते हैं और इसको हम भून लेंगे। तब तक हम कढ़ी को चेक करते हैं। ये देखिए कढ़ी हमारी पक रही है, इसको हम हिला देंगे, फिर से इसका लीड लगाकर और छोड़ देंगे इसको पकने के लिए। ये देखिए प्याज और जो काजू वगैरह अच्छे से भून चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक कटा टमाटर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसका ढक्कन लगा देंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले, हम डालेंगे नमक, एक चम्मच नमक डालेंगे, साथ में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको कुछ देर भूनेंगे। भूनने के बाद अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको अब हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसको पीस लेते हैं। अब हम ये देखिए मसाला पीस चुका है। हमने वही वाली कढ़ाई ले ली, उसमें डालेंगे एक चम्मच बटर। बटर को गर्म होने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने मसाला पीस के रखा था वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको भूनने देंगे। कुछ देर भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और इसको फिर से अच्छे से मिला देंगे। साथ में डाल देंगे एक चम्मच फ्रेश क्रीम, आप दूध की ताज़ा मलाई भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसको हम कवर करके लगभग सात से आठ मिनट तक छोड़ देंगे। ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है। अब जो हमने काजू फ्राई किए थे वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। साथ ही हम डालेंगे इसमें कटा हुआ आम और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
अब इसको हम कवर कर कर लगभग आठ मिनट तक छोड़ देंगे ताकि सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। बीच बीच में हिलाते रहेंगे। ये देखिए, ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसने तेल भी छोड़ दिया है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है। आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसके ऊपर डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हम एक बॉल के अंदर निकाल लेते हैं। देखिए, कितनी टेस्टी सी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तब तक हम कढ़ी चेक करते हैं। ये कढ़ी भी लगभग हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर हम डालेंगे आधा आम कटा हुआ। इससे जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको भी एक बॉल के अंदर निकाल देते हैं। ये देखिए हमारी कढ़ी भी बनकर तैयार हो गई है। अब हम बनाते हैं आलू की सब्ज़ी। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली, इसमें डालेंगे तेल। जब तक तेल गर्म होता है, यहाँ पर हमने चावल का पानी भी चढ़ा दिया था, तो ये पानी में उबाल आ गया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और यहाँ पर हमने एक कप चावल को अच्छे से धो लिया है, वो इसके अंदर डाल देंगे और चावल को बॉईल होने देंगे। यहाँ पर तेल गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, वन फोर्थ स्पून हींग, थोड़े से करी पत्ता, दो कटी हरी मिर्च और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको कुछ सेकंड्स तक हम भूनेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक, डेढ़ चम्मच नमक डाला है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक मिर्च आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं जितना आप खाते हैं। इसको कुछ सेकंड्स भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये मसाला भून चुका है। इसमें हम यहाँ पर हमने तीन आलू लिए हैं, उनको बॉईल करके छील कर उसको कट कर लिया है, वो इसके अंदर डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको अब हम पकाएंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है। इसको हम कवर करके आठ से दस मिनट तक छोड़ देते हैं, बीच बीच में हिलाते रहेंगे और ये हमारी टेस्टी सी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी से और कितनी टेस्टी बनी है। इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, साथ में डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया और ये हमारी टेस्टी सी आलू की सब्ज़ी भी बनकर तैयार हो गई है। इसको भी हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको भी हम, हम बॉल के अंदर निकाल देते हैं। आप इसको पूड़ी, पराठा, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं।
यहाँ पर चावल भी बॉईल हो चुके हैं, इसको हम छान लेते हैं और चावल भी बन चुके हैं। अब हम तलेंगे पूड़ी। तो यहाँ पर हम थोड़ी छोटी छोटी पूड़ी के वो ले लेंगे, बॉल बना लेंगे और इसको बेलेंगे। इसी तरह से हम सारी पूड़ी को बेल लेंगे। अब हम इसको तलेंगे। यहाँ पर हमने तेल गरम करने रख दिया है। तेल हमारा गरम हो चुका है। इसमें डाल देंगे हम ये पूड़ी और इसको एक साइड से पहले होने देंगे। और ये हमारी गर्मा गर्म फूली हुई पूड़ी बनकर तैयार हो गई। अब हम थाली लगाते हैं। तो हम थाली के अंदर सबसे पहले डालेंगे mango kadhi. आप इस थाली को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर बताइएगा कैसी लगी। डालेंगे आलू की सब्जी। ये आलू की सब्जी सबकी ही फेवरेट होती है। अब हम डालेंगे काजू और आम की सब्जी। आप इन रेसिपीज़ को ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको हम आम से और काजू से गार्निश कर देंगे। डालेंगे Aam ras और इसको कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर देते हैं। अब डालेंगे हम चावल, mango puri, kache aam ki chutney, साथ में सैलेड। और ये हमारी टेस्टी सी Mango thali बनकर तैयार हो गई है। अब आप इसको खुद भी खाइए और सबको खिलाइए।
अगर आपको इसी तरह नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.